Hello friends, welcome to stay home and keep learning. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग Jharkhand nursing entrance exam GNM और ANM में जो इंग्लिश से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मैं बताऊंगी। ओके, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कौन सा टॉपिक आपको पढ़ना चाहिए वो भी मैं बताऊंगी, क्योंकि उतना टाइम नहीं है कि मैं भी वीडियो रिकॉर्ड करके आपको प्रोवाइड करवा सकूं। बट मीन आपको मैं कोशिश करूँगी कि टॉपिक बता दूँ, आप एक बार कोई भी ग्रामर बुक देख के चले जाओ, आपके थर्टी मार्क्स आ जाएंगे इजीली। ओके, थर्टी मार्क्स के पूछे जाते हैं इंग्लिश से, ठीक है, नहीं कम से कम ट्वेंटी फाइव तो आ ही जाएंगे। ओके, तो मैं बता देती हूँ कि आपको किस किस टॉपिक से आपको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो मैं सबसे पहले आपको बताती हूँ आपको क्या पढ़ना है। पहले टेंस पढ़ना है, ठीक है। टेंस में क्या करना है, आपको रूल्स उसमें देखना है, प्रेजेंट टेंस पास्ट टेंस होते हैं ना, और फ्यूचर टेंस, वो आपको जितने भी रूल्स होते हैं वो आपको पढ़ लेना है। दो तीन एग्जाम्पल्स देखने हैं उसके, क्योंकि क्वेश्चंस कैसे पूछे जाएंगे कि इसमें से कौन सा क्वेश्चन, इसमें से कौन सा जो है ना present present wait sorry simple present sentence है, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। वहाँ पे बहुत सारे सेंटेंस दिए होंगे और पूछे जाएंगे कि इसमें से कौन सा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस वाले सेंटेंस है। ओके, तो वो आपको देना पड़ेगा, ठीक है। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आपको बस ग्रामर बुक पढ़ना है, उससे हो जाएगा आपका तैयारी, ठीक है। और फिर आर्टिकल पढ़ लेना। आर्टिकल्स के बाद आपको एडजेक्टिव, नाउन की, जैसे कि आपको बहुत सारे उसमें से दे देंगे एडजेक्टिव, प्रीपोजिशंस और नाउन दे दिए जाएंगे, और आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे कि इसमें से नाउन कौन सा है। फॉर एग्जांपल, जैसे कि आपको दे दिया जाएगा इन गांधी जी, ऑप्शन रहेंगे उसमें बहुत सारे ऑप्शन रहेंगे, इन होगा, गांधी जी होगा, और ऑन होगा, पेंटर होगा, समथिंग इस तरह से होंगे। तो आपको उसमें ना, नाउन फाइंड करना है, उसमें नाउन है क्या, कौन सा इसमें से नाउन है। तो आपको इजीली गांधी जी क्या है, नाउन है। ओके, आपको तो नाउन पता होगा ना, नाउन किसको बोलते हैं। नाउन जो होता है ना, किसी के भी नाम, ओके, उसको नाउन बोलते हैं, ठीक है। और प्रोनाउन क्या होता है कि नाउन के जगह जो यूज़ करते हैं, जैसे कि आई, वी, शी, इट, ये सब यूज़ करते हैं ना, तो वो होता है प्रोनाउन। मीन्स आपको ना इंग्लिश ग्रामर बुक पढ़ लेना है, बस आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा। थर्टी में थर्टी में से ट्वेंटी फाइव तो आ ही जाएंगे, ईजीली आ जाएंगे। बस आप एक बार ग्रामर बुक देख के चले जाना, रूल्स देख के चले जाना, ठीक है। एडजेक्टिव, प्रीपोजिशन, ये सारे, और आइटम्स, ठीक है। आइटम्स आपने पढ़ा होगा, वो हिंदी में उसको बोलते हैं मुहावरा समथिंग, ठीक है। तो वो सब पढ़ लेना, आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। और कुछ सिमिलर वर्ड्स मीन्स सिनोम्स हुए, एंटीनोम्स हुए, अपोजिट वर्ड बोलते हैं एंटीनोम्स को, ठीक है, आप वो पढ़ लेना। और वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, ठीक है, ये सब आपको पढ़ के जाना है। तो कोशिश कीजिएगा आप अपना जो भी बुक है आपके पास, ग्रामर की कोई भी बुक है वो पढ़ लो, आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा। अगर कोई बुक और भी है कंपटीशन की तो उसमें आपको वो मिल जाएंगे, आइटम्स मिल जाएंगे और वन वर्ड सब्सटीट्यूशन मिल जाएंगे, तो वो पढ़ लेना, ठीक है। और स्पेलिंग वगैरह देख लेना कुछ वर्ड्स के, जैसे कि एक्यूमुलेटेड, बहुत सारे पूछे जाते हैं कि इसमें से कौन सा वर्ड जो है राइट है, ठीक है, या रॉन्ग है, इस तरह से पूछ लेंगे कौन सा इनकरेक्ट है। ओके, तो चलिए हम लोग क्वेश्चंस देखते हैं। कुछ क्वेश्चंस मैं आपको आज सॉल्व करवा दूंगी क्योंकि मेरे पास भी टाइम नहीं है, इसलिए। तो देखो यहाँ पे एक क्वेश्चंस है, विच वन इज़ इनकरेक्ट। इसमें जो सेंटेंस दिया हुआ है ना, इसमें से कौन सा इनकरेक्ट है। या तो सेंटेंस में आ, क्या होता है ना कि वर्ड रॉन्ग होते हैं, ठीक है, या तो ग्रामर मिस्टेक्स होते हैं, ठीक है। तो इसमें इनकरेक्ट पूछ रहा है तो रॉन्ग कौन सा है, तो रॉन्ग कौन सा है सेंटेंस इसमें देखते हैं। The painter painted the canvas, okay, ये सेंटेंस देख लिया हमने। He was confined to the cell and this is the new edition of the book, many books have been added to the library. तो आप लोगों ने ये सारे तो पढ़े होंगे ना सेंटेंस वगैरह, तो इसमें तो कुछ मुझे रॉन्ग नहीं लग रहा है, इसमें भी रॉन्ग नहीं है, इसमें भी रॉन्ग नहीं है। रॉन्ग किस में है, ये सही है, ये सही है, ये सही है, रॉन्ग मुझे इसमें लग रहा है, क्यों, क्या, कैसे? तो ये जो कैनवास का स्पेलिंग है ये रॉन्ग है, ओके, बाकी सब ठीक है, बट ये कैनवास का स्पेलिंग रॉन्ग है। मैं बताती हूँ इस कैनवास का स्पेलिंग क्या होता है। तो इसमें जो इनकरेक्ट सेंटेंस वो पहले ये बता देती हूँ कि इनकरेक्ट सेंटेंस कौन सा है। The painter painted the canvas. Canvas का स्पेलिंग होता है C N V A S. Actually mobile से रिकॉर्ड करने में हैंडराइटिंग बहुत गंदी होती है मेरी, ओके, तो ignore this. Next question, elegant does not means. Elegant का डज नॉट मीन्स क्या होगा इसमें से, तो सॉरी फॉर दिस, मेमोरी बहुत फुल हो गई है आज, इतने वीडियोस बनाए ना, बहुत फुल हो गई है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो एलिगेंट डज नॉट मीन, तो इसमें ऑप्शन दिए गए हैं रिफाइंड, ग्रेसफुल, एलिवेटेड, टेस्टफुल। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा, इसमें राइट आंसर होगा option C, wait wait, option C elevated. Okay, elegant doesn't mean elevated. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है the word opposite in meaning to arrogant. तो एरोगेंट का अपोजिट मीनिंग कौन सा है इसमें से, सिंसियर, ग्रेवी, हम्बल, वैन। तो इसमें जो है ना एरोगेंट का जो opposite word means antonyms, questions या तो एंटीनोम्स लिखे होंगे या तो अपोजिट लिखा होगा, तो आपको वो पहचानना है, ठीक है। तो इसमें जो है ना कौन सा रॉन्ग है, सॉरी, कौन सा <laughs> अपोजिट है इसका, एरोगेंट का? Humble. Okay, sorry. Next question है, identify the word which is not a synonym of decipher. तो आइडेंटिफाई करना जो कि सिनोम्स नहीं है डेसिफर का। ओके, तो यहाँ ऑप्शन है translate, cheat, interrupt and solve. Okay, तो डेसिफर का नहीं है इसमें, तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, चीट। ये सिनोम्स नहीं है डेसिफर का। कैसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सिनोम्स क्या होता है ना, सिमिलर वर्ड। ओके, तो आपको ना ज़्यादा से ज़्यादा सिमिलर वर्ड पढ़ के जाना है, इजी पूछते हैं, ठीक है। पता है बिहार पैरामेडिकल में राइप का पूछा गया था, मतलब ज़्यादा भारी नहीं पूछा जाता है, इजी ही पूछा जाता है। तो आप कोशिश करना कि थोड़ा पढ़ के जाना, ठीक है, और आप इतने दिन से तो पढ़ ही रहोगे। तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the antonyms of accumulate is. Antonyms क्या होता है एक्यूमुलेट का? ओके, तो इसमें जो है ना एक्यूमुलेट का एंटोनिम्स क्या होगा? स्क्वांडर। ओके, तो ये होगा एंटोनिम्स एक्यूमुलेट का स्क्वांडर। ओके, ये सारे सिनोनिम्स। तो गाइज इसी तरह के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और मैं कोशिश करूँगी आपके लिए वीडियो बनाने का, और आप भी कोशिश करो कि आप ग्रामर बुक पढ़ लो। और आप अगर आप नर्सिंग के सोचते हो कि आप इसको पास कर जाओ तो एक काम करो, आपके पास अगर लूसेंट बुक है तो आप वो पढ़ो। उससे बिहार पैरामेडिकल में ट्वेंटी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उससे। ओके, तो वो पढ़ लो, आपके कम से कम ट्वेंटी मार्क्स, ट्वेंटी मार्क्स तो फिक्स है। ओके, और ये इंग्लिश में तो आपके ग्रामर अगर आपने पढ़ लिया तो मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस आपके राइट हो जाएंगे, ठीक है। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय। और कुछ रॉन्ग हुआ तो उसके लिए सॉरी, बाय बाय।